Hello my dear students of class 10th, I welcome you in this lecture of Physics जिसमें आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं Spherical Mirrors तो जैसके इसका नाम आ रहा है Spherical Mirrors पहली बात ये बता दो, ये बहुत ही जादा important है जो Plain Mirrors मैंने पढ़ाए था, आप ऐसा मान के चल सकते हैं कि 10% question ही Plain Mirrors के concept से होंगे और बात के जो 90% concept बचता है वो Spherical Mirrors का होगा उनके यूस का होगा, Numericals का होगा तो पहले जनरली basic idea समझ लेते हैं मुझे लगता नहीं कि बच्चों को बहुत अच्छे से समझ में आ पाता होगा कि Spherical Mirrors क्या है तो अभी मैं जो बोल रहा हूँ वो आप assume करते हुए चलेंगे आप माल लीजे जिस ball से हम लोग खेलते हैं rubber की जो ball किर्किट खेलते हैं rubber की ball होती है उसकी कुछ ना कुछ मोटाई होती है यानिकि अंदर से वो solid को नहीं होती वो ball होती है hollow कुछ इस तरीके की बना दे रहा हूँ यह उसकी मोटाई है जिस material से बढ़न नहीं है यह उसकी मोटाई है इस ball पर हम क्या करें suppose कर लेगी ball rubber की ना बनके यह ball glass की बने गए जहने कि एक hollow sphere है क्योंकि वो paper पर बन नहीं पाता तो यह आपको यह जो line देख रही है ना इसको बच्चे concave mirror और convex mirror पढ़ते हैं तो मुझे लगता नहीं कि उनको यह बात समझ में आते होगी यह हम उसको transverse view दिखाया है transverse view अगर हम front view देखें तो वो कुछ इस तरीके का देखाई देगा anyway उसके हम लोग आएंगे तो आप एक ball assume कर लीगे एक hollow ball है और इतने मोटे glass की बनी दिया उस glass की उपर वाली side पे भी मैंने mercury से polish कर दिया mercury या silver की coating कर दिया और उसकी अंदर वाली side पे भी मैंने अंदर वाली side पे भी मैंने polish कर दिया और मैंने उसका एक thin piece काट लिया यहां से उसको काट लिया यहां से काट लिया यहां से काट लिया जैसे आप तो यह दिखाई दे रहोगा इसको यहां से कट कर लिया गया और इसको यहां से कट कर लिया गया तो यह कुछ इस तरीके का हो जाएगा क्योंकि अगर मैं इस तरीके से पूरी बॉल बन जाएगी मैंने उसका एक piece cut लिया है तो कुछ इस तरीके से दिखाई देगा यानि कि एक surface, reflecting surface उसकी bulging inward होगी और एक reflecting surface उसकी bulging outward होगी तो इस type से जो हमें mirror मिला ऐसा curve mirror उसी को spherical mirror बोलते हैं because वो sphere का part था a spherical mirror is a mirror whose reflecting surface was a part of a hollow sphere बास समझ भाई अगर मैं bulging outward वाली surface को reflecting surface रीट करूँगा यानि कि इदर अपना face देखोगा यहाँ पर अपना चैरा देख रहा हूँ तो यह concave mirror कहला है और अगर मैं इदर वाली side पे इदर भी मैंने polish कर रखी है तो इदर वाली side पे भी अपना face देख सकता हूँ इस तरीके से तो यह convex mirror कहला है अब मैं आप तो concept समझा देता हूँ लेकिन अगर हम उसको अभी ऐसे देख रहे हैं तो पूरा friend view दिखाई देगा इस तरीके से हम लोग बोलते हैं वही है यह जो है concave mirror है और यह जो है वो convex mirror है उस पे अभी हम बात करेंगा तो आई होप आपको यह बात समझे में आ गई होगी consider a hollow sphere with a very smooth and polished inside surface and an outer surface with a coating of mercury so that no light can come out एक hollow sphere को मान लीजे जो smooth polished surface से बना हुआ है जिसके मैंने अंदर भी polish कर रखी है बाहर भी then if we cut a thin slice out of the shell अगर हम उस shell में से thin slice cut कर लें तो एक curved mirror हमें मिलेगा उस mirror को हम spherical mirror बोलेंगे इसलिए spherical mirror दो type के होते हैं कि आपने polish outside कर रखी है तो चेहरा इस वाली side पर देखे है अगर आपने polish inside कर रखी है अगर मैंने polish की है bulging inward वाली side पर यहां polish है तो face देखेगा इस वाली side पर यह वाली surface होगे reflecting surface और इस mirror को हम लोग बोलके हैं convex mirror center of curvature का बड़ा interesting fact है बच्चो center of curvature is the center of the hollow sphere जिस hollow sphere का आपका जो spherical mirror है जिसका यह part है जिससे यह काटा गया है माल लीजे यह रखान के mirror अगर मैं circle को complete करूँ तो इस तरीके से circle बन जाएगा अभी perfect नहीं बन रहा है तो इसका जो center रहा होगा क्योंकि यह sphere से तो आया है तो उस sphere का center ही center of curvature कहलाता है center of curvature actually center of the sphere जिससे हमने उस mirror को cut किया हुआ है और फिर center से जो line pass होके जाएगी और mirror को beach में से cut करेगी center से तो यह भी pass होके जा रही है center से pass होके जाएगी और mirror को बिल्कुल beach से cut करेगी मन्दब उसकी reflecting surface आधी इधर हो गई और आधी यह नीचे हो गई इस यह जो middle वाला जो point होता है reflecting surface का इसको vertex लिखा है वैसे इसको pole बोलते हैं अभी आगया जाए तो optical axis या principal axis उस चीज़ को बोला जाता है जो center of curvature से जाती है और pole से जाती है वो अभी हम आगया आपको समझाएंगे तो फिलाहाल यहाँ पर clear हो रहा है आपका spherical mirror concave mirror और convex mirror अग कुछ important terms है spherical mirror से related pole देख लीजे सबसे पहले pole क्या होता है the midpoint of a spherical mirror या the midpoint of the reflecting surface of the spherical mirror देखे reflecting surface यह वाली है यह यह जहाँ पर reflection हो रहा है इसका जो midpoint है वो यह रहा इसकी बात हो रही है इसको pole बोलता है याद रगेगा तो किसी भी spherical mirror की reflecting surface का यह बहुत important point है center of the sphere that the spherical mirror was a part of देखे मैं यही तो बोलना चाहता the center of the sphere या the center of the curvature of the sphere that the spherical mirror was a part of sphere यानि के जिस spherical mirror का concave या convex mirror part हुआ करता था उसी का center center of curvature कहलाएगा अब center of curvature से pole तक की दूरी यह रहा center of curvature यहां से pole तक की अगर हम दूरी ले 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 तो यह radius ही तो है तो that is called radius of curvature the distance between the center of curvature and the the distance between the center of curvature and the spherical mirror या फिर उसके pole से the radius will intersect the mirror at the pole मैं तो सीधे बोलता है pole से लेके center of curvature तक की दूरी बस बात कतम हो गई that is called radius of curvature principal axis जो pole और center of curvature से पास हो की जाएगी the pole and the center of curvature is the main principal axis concave mirror a spherical mirror with the reflecting surface that bulges inward अगर concave mirror आएगा तो concave mirror is a spherical mirror, spherical तो होता है whose reflecting surface is bulging inward और convex mirror is a spherical mirror whose reflecting surface is bulging outward यह होगे आपका convex, यह होगे आपका concave focus की थोड़ा सा बात करेंगे focus के लिए एक diagram आपको देखना पड़ेगा चलिए पहले यह diagram देखिए बहुत सारी incident rays parallel आ रही है principal axis के यह concave mirror है यहान रखिएगा तो reflection अंदर वाली surface पे हो रहा है बाहर वाली surface पे polish है if the number of incident rays comes parallel to the principal axis then they will meet at the point on principal axis after reflection it happens in reality अगर concave mirror पर बहुत सारी principal, बहुत सारी incident rays आती है जो principal axis के parallel है तो reflection के बाद यह किसी point पर पकता मिलेंगी और वो point principal axis पर होगा इसलिए concave mirror को converging mirror भी कहते हैं क्योंकि reflection के बाद यह light को मिलाता है focus में लेकर आता है तो याद रखिए का concave mirror को क्या बोला जाता है converging mirror भी बोला जाता है concave mirror are also known as converging mirror because they convergent the light after reflection और यह light को देखिए यह टकराने के बाद light को diverge कर रहा है तो याद रखिए का convex mirror जो है हमारे उसको हम लोग बोलते हैं diverging mirror light को diverge करता है तो concave mirror are also called converging mirrors and convex mirror are also called diverging mirrors तो बात चल रही थी focus की focus को मैं किस तरीके से define कर रहा हूँ focus यह principle focus principle focus और वो भी में दोनों का अलग-अलग defined होता है concave mirror का focus अलग defined होगा convex mirror का focus अलग defined होगा क्योंगी यहाँ पे real virtual का चपकर है आपको एक light में पढ़ा दिया गया होगा focus लेकिन अब focus सुन लीजे बहुत ध्यास से focus of a concave mirror को मैं define करने जा रहा हूँ now listen focus of a concave mirror is a point on its principal axis at which all the parallel rays to the principal axis meet after reflection बास समझाई principle focus concave mirror का यह कैसा point है जो उसके principal axis पर होता है जहाँ पर सारी line हैं मिलती है reflection के बाद कौन सी line है जो incident ray के parallel आ रही थी बात खटब यानि कि यहाँ पर line है real में मिलती है real में इसलिए concave mirror का जो focus है उसको real focus भी बोला जाता है अब convex mirror में सुन लीजे अब real focus और virtual focus आप समझ जाएंगे focus यह principal focus of a convex mirror is a point on its principal axis at which all the parallel incident rays appear to meet at this point यानि कि वो क्या चली जाती है वो diverge हो जाती है मैं तो ऐसा करके scale रखता हूं सीधा यहाँ पर dotted बना देता हूं यहाँ पर क्योंकि ऐसा करके मुझे क्या पता चला कि मैं इधर को भेजूंगा तो वो focus पर आएगा कि नहीं आएगा तो अपना scale focus से मिला लो अगर आपको यह बनाने की बात है तो अपना scale जो है focus पर रखो और incident रे पर रखो उसको अधर भेज़ दो यहाँ से dark line बना दो और यहाँ से dotted line बना दो तो diagram बनाने में गड़ बढ़ नहीं होगी यह थोड़ी सी चाला कि आपको करनी पड़ेगी diagram बनाने के लिए तो इसमें जो focus पर line मिल रही है वो real में नहीं मिल रही है बलकि मिलती हुई दिखाई दे रही है इस तरीके से मैंने क्या किया यहाँ से incident रे मैंने draw तरी principle access के parallel फिर अपना जो ruler है वो ऐसे रख लिया focus से पहले ही मिला दिया उसको यहाँ पर dark line बना दी और यहाँ पर dotted line बना दी समझ गया बात को फिर ऐसे अपना scale को मैंने अपने ruler को ऐसे रख लिया यहाँ पर dark line बना दी और यहाँ पर dotted line बना दी तो इससे पता जलेगा ना कि focus पर या नहीं है लेकिन होता ऐसा है कि वो जाती randomly है लेकिन जब हम उसको produce करते हैं तो focus पर मिलती है हम ऐसी line नहीं बना पाएंगे ना वो तो mirror करता है तो आप अपना ruler पहले ही focus पर रख लिए फिल आई वो तो मैंने एक trick बताई है तो जब बहुत सारी rays parallel आती है principal axis के convex mirror में तो diver हो जाती है लेकिन अगर हम उनको produce करें then they will appear to meet at the focus then they will meet appear at a point on the principal axis that point is called focus of the convex mirror तो actually is it real focus मैं आपसे बुझा हूँ कि यह real है तो focus तो है लेकिन यह virtual focus है क्योंकि यहाँ पर line है real में नहीं मिल रही है virtual focus बात करता हूँ सवाल पूछा जाता है यह बात आपको note करके लिखना है कि concave mirror converging mirror है convex mirror diverging mirror है concave mirror का focus real focus है और convex mirror का focus virtual focus है बात आपको समझना हुई अब coincident ही एक और coincident हुआ यहाँ पर जो center of curvature था जब उसको नापा गया मीजर करा गया center of curvature से focus तक की दूरी और focus से pole तक की दूरी आ रही थी बराबर यह coincidently हुआ क्योंकि अब लोग क्या बोल देते है कि center of curvature का आधा कर दो तो focus निकल आएगा लेकिन ऐसा थोड़ी नहुआ था focus तो वो point था जिस पर सारी line है मिल रही थी या मिलती हुई दिखाई दे रही थी अगर वो line एक principal axis के parallel आ रही थी तो reflection के बाद या तो उस point में मिल रही है यह उस point पर मिलती हुई दिखाई दे रही है real में मिल रही है कॉन के mirror में मिलती हुई दिखाई दे रही है convex mirror में ठीक है तो coincidentally जब उसको देखा गया radius of curvature is the distance between center of curvature and the pole तो इसको मैं अभी आपको दिखाना चाहूँगा erase करके radius of curvature center of curvature से pole तक का distance it is called radius of curvature focus से pole तक का distance that is called focal length focus को capital axis से denote करेए और focal length को small f से denote करेए यानिके जो लंबा ही होती ही focal length उसको small f से denote करते है और जो focus होता है उसे हम capital f से denote करते है तो radius of curvature मैंने का तो coincidentally हुआ radius of curvature आखकर हम आधा करते है तो क्या निकलाए का focus यानिके focus जो होता है focus is lie in just between the pole and center of curvature इस बात को आपको याद रखना है ठीक है तो radius of curvature का अगर आधा करते है अगर आपको किसी की radius of curvature दी जा रही है mirror की focus पूछा हुआ है तो आधा कर दीजे और अगर आपको focus दिया जा रहा है sorry focal length भी जा रही है तो focal length अगर आपको दी जा रही है जो आपको पता होना चाहिए लेकिन मैं एक कर्म आपको और समझाना चाहूँगा अपेरचर यह जो reflecting surface की जो लंबाई है यह कर्व में आ रही है अगर हम mirror complete कर दो ऐसा हो जाएगा तो यह length of arc हो गई और अगर हम center से जोड़ें पर यह कोई न कोई angle बनाती होगी तो length of arc के last 10 में circle में formula पढ़ाया जाता है theta upon 360 into 2 pi r तो यह जो reflecting surface की जो लंबाई है यह जो arc form में आ रही है यह वाली लंबाई पूरी arc form में आ रही है यह वाली लंबाई तो ज़्याद ही मायकर चल गया है वहाँ पर यह जो reflecting surface की पूरी लंबाई होगी यह वाली इसको बोलते है aperture याद रखिएगा aperture इस दर length of the reflecting surface और अगर हम दोनों mirror के इस mirror का end point और इस mirror का end point यानि के इस mirror के दोनों end point को linearly मिला दे, linearly एक line में तो यह उसका reflecting surface का diameter बताते हैं कि reflecting surface जो है को कितने चौड़ी है इस line को बोलते है linear aperture याद रखिएगा क्या बोलते है diameter of reflecting surface भी कह सकते है reflecting surface का कितना size है तो it is called linear aperture और जो actual length reflecting surface की जो arc form में that is called aperture यह दो term है important जो मैंने आपको समझा है aperture और linear aperture आगे चलते है now rules of image formation by spherical millers की image कैसे बनाते है यह बहुत important है बच्चों को बनाना नहीं आते हैं अभी तो MCQs paper आएगा तो rule आपसे पुछे जाएंगे तो कुछ rules हैं और यहाँ पे मैं rules का proof ही विताऊंगा रड़ाऊंगा नहीं क्योंकि मैंने आपसे काता law of reflection हर जगा follow होता है law of reflection हर जगा follow होता है बच्चे सोचें कि law of reflection होता क्या है देखो मज़ेगी बात सुनों यह normal हो गई incident ray से आई reflected ray से चली गई तो यह दोना angle बराबर है अगर मैं यहाँ पे पूछू तो कहो कि सर यही incident ray आ रही है याद कर लो, note कर लो हो सकता है, यह सिर्म आदा बना हुआ आएगा यानि कि यह वाली line बनी हुई नहीं आएगी exam में यह वाली line बनी हुई आएगी कहा जाएगा, reflected ray जो होगी, वो कहां से जाएगी है तो चार rule है total चार rule आज मैं पढ़ाने वाला हूँ और चार rule से ही जो आपने को पढ़ाए गए होंगे image बनती है, कौनके mirror में 6 case है convex mirror में 2 case है वो इन rule से ही बनी है मैं rule पढ़ाऊँगा नहीं, मैं आपको proof करके दे रहा हूँ आज तो चली यह start करता है देखिए तो पहला rule यह है कि if an incident ray comes parallel to principal axis देखिए principal axis के parallel आ रही है then it will go through the focus यह then it will pass through the focus after reflection अगर को incident ray principal axis के parallel आती है तो वो reflection के बाद focus से जाएगी, इसको याद कर लो याद मैं अभी बता दे रहा हूँ, इतना important है अब sir इसमें law of reflection कहां से लग रहा है incident और reflected angle equal कैसे है तो आप एक गल्की कर रहे हो, मैं नहीं कर दे बाला यह है point of incidence और point of incidence पे डालते है normal अगर plane mirror हो तो तो normal डाली भी जाए अब यहाँ पे कहां मैं normal डालू, इधर डालू, इधर डालू, इधर डालू इधर डालू, इधर डालू, इधर डालू, इधर डालू, normal जाएगी कहां वही तो बता रहा हूँ mathematics यह कहती है, अगर कोई आपको surface curve मिले तो आपको वहाँ पे डालना पड़ेगा बना नहीं पा रहा हूँ, स्केल रखके यहाँ पे एक स्प्रेड लाइन बना दीजे, तो यह इस पॉइंट के लिए प्लेइन मिरर का काम करेगी, यानि कि इस पॉइंट पे जो डारेक्शन है, वो उसकी टेंजेंट से आएगी, अब यहाँ पे जब आप नॉर्मल डालोगे 90 डिग्री हो, तो खुदी बताओ, ऐसी आएगी या नहीं आएगी, खुदी देख लो भई, 90 डिग्री की बात कर रहा हो, इधर थोड़ा सहीदर आएगी, 90 डिग्री, 90 डिग्री, तो यह आगई आपकी नॉर्मल, आप बनांके देख लिए न, अपने घट पे, और फिर उसके बाद अंगल मेजर करना यह वाला, और यह वाला देखना बरावर नहीं आए, तो I am responsible for that, मैंने का था, लॉफ रेफ्लेक्शन इस एप्लीकेबल everywhere, on all the mirrors, angle of incidence बरावर angle पे, तो हमने जब normal बनाई नहीं थी, वो देखने में अजीब लग रहा है, लेकिन जब हमने normally नहीं बनाई थी, तो हम कैसे कह सकते हैं, कि law of reflection follow नहीं हो रहा है, law of reflection follow हो रहा है, आप engine डालिए, फिर उस tangent पे 90 degree पे line डालिए, तो that will be the normal for this case, और फिर आप angle of incidence और angle of reflection मेजर करके देखें, बराबर आएंगे, ये case नहीं कोई पढ़ाता है, ना किसी किताब में लेका हुआ है, लेकिन अगर यही कौन के mirror हो, वो तो line को diverge कर देगा, यहाँ पे भी हम क्या डालें, tangent डालें, इस red line इस तरीके से, इस पे 90 degree पे line अगर डालें, तो यहाँ पे जाएगी, यहाँ पे कुछ, इस तरीके, यह हो गई normal rate, हो गई normal, अब angle of incidence और angle of reflection देखें लिए बराबर है, तो अगर वो है convex mirror, तो it will appear to meet at the focus, अगर कोई ray incident ray के parallel आ रही है, तो वो इस तरीके से diverge होगी, अगर हम उसे पीछे की तरफ produce करें, तो वो focus पे मिलती हुई दिखाई देगी, तो दोनों rule same है, इसलिए मैंने एक साथ ले लिए है, concave के अलग पड़ा जाते हैं, convex के अलग पड़ा जाते हैं, लेगे मेरे साब से same है, concave mirror में parallel आ रही है, तो focus से जाएगी, और convex mirror में अगर coincident ray, principle axis के parallel आ रही है, तो वो focus पर आती हुई दिखाई देगी, या focus में मिलती हुई दिखाई देगी, is that clear? यह था पहला rule, दूसरा rule जस्ट इसका opposite है, अगर focus से आ रही है, तो तकराने के बाद, खुद में खुद पैरलेल हो जाएगी, ray passing through the focus, will become parallel to the principle axis after reflection, if a ray comes from the focus, then it will become parallel to the principle axis after reflection, यहाँ भी law of reflection applicable होता है, आप यहाँ पे tangent डालिए, यहाँ पे normal draw करिए, बीच में आएगी angle of incidence, angle of reflection बराबर होगा, अगर आपको curve mirror पर, angle of incidence और angle of reflection, हमेशा बराबर आएगे, this is the real concept, जो पढ़ाएं ही नहीं जाता, तो यह tangent वाली कहानी समझ में आगे, tangent normal वाली कहानी, अब सिर्फ rule पढ़ेंगे, तो अगर कोई light की ray focus से आ रही है, तो वो parallel हो जाएगी, और अगर यह focus पर आ रही है, focus पर आती हो दिखाई देगी न, वो तो पने line मिलाई है, तो यहाँ पर टकराने के बाद वो फुदी कैसी हो जाएगी, parallel हो जाएगी, इधर की तरफ चली जाएगी, योगी focus पर आ रही थी, समझ आई बाग, तो यह हो गया, face number two, याद रखेगा, focus पर आ रही है, तो parallel हो जाएगी, parallel आ रही है, तो focus से पास उपर जाएगी, after reflection, तीसरा point, यह कुछ जादा important है नहीं है, इसका कोई खास use नहीं है, if a ray, incident on the pole, तो जितना angle बना कर आ रही है, उतना angle बना के वापस जाएगी, कहोगे सार, यहाँ पर law of reflection लग रहा है, क्यों? बेटे यहाँ पर normal है, तो बराबर लग रही है, बेटे यहाँ पर normal ही है, इसलिए हो रही है, क्योंकि जब आप यहाँ पर tangent डालोगी, तो विल्कुल SE आजेगी, सीदी, ऐसी आईगी वो tangent, तो यह तो normal ही काम करेगी, फिर principle axis, यहाँ पर जब आप tangent डालोगी, तो विल्कुल सीदी आईगी टेंगेंट, angle of incidence, angle of reflection तो बराबर है, इस case में भी, और angle of incidence, angle of reflection बराबर है, इस case में भी, लेकिन यहाँ दिखाई नहीं देते हैं, और यहाँ पर पता चल पा रही है, तो अगर coincident पर pole पे incident होती है, तो जितना angle वो principle axis के साथ बना कर आ रही है, उतने angle बना के बापस चली जाएगी, क्योंकि pole पे अगर हम principle, sorry, tangent डाले हैं, तो टेंजेंट विल्कुल principle axis के perpendicular आ रही है, तो principle axis इस tangent के perpendicular है, तो principle axis इसका काम कर रही है, यह normal का काम कर रही है, तो चाहें को concave mirror हो, चाहें को convex mirror हो, दोनों के लिए यही rule है, अब आया, चौथा सबसे important rule, if our ray comes from the center of curvature, तो अगर आप यहाँ पर tangent डालें, धियान देजेगा यहाँ पर, तो normal का यही वाली normal हो जा रही है, जो ray center of curvature पर आ रही है, वही normal का काम कर रही है, अब आपको याद हो, मैंने पढ़ाया था, अगर कोई ray normal पर आ जाए, यानि कि zero degree angle होता है, यही पर वह वापस चली जाएगी, तो इसका rule है भई, ऐसे धोड़ी है कि अपने हवा में हो रहे है सारे rule, तो अगर आप यहाँ पर tangent डालें, तो यही ray normal का का काम कर रही है, तो line जब normal पर आ रही है, तो वापस भी normal पर जाएगी, तो यह इसका proof हो रहा है, यह नहीं पाया जाएगा नहीं भी, रटलों पर, if a ray, यह इंसिडेंट ray, comes through the center of curvature, then it will go on the same path after reflection, same path पर जाएगी after reflection, और अगर यह center of curvature पर आतो ही दिखाई दे रही है, तो टक्राने के बाद यहाँ पर वापस सही है चली जाएगी, because जब आप यहाँ tangent डालेंगे, तो वो tangent 90 degree पर आ रही है, यानि कि angle of incidence 0 degree है, तो 0 degree पर यह वापस हो ली हो, तो यह rule है, यह कोई नहीं पढ़ा है अगर tangent वाला case, तो 4 rule हो गाए, parallel आएगी, इमेज बनाने के लिए आपको 6 case हैं न हमारे, तो इमेज बनाने के लिए आपको 2 incident रे चाहिए, और आपको मैंने 4 rule पढ़ाएं, एफ parallel, तो parallel वाली तो हर उसमें ले लिया करो, और दूसरी में आप देखा रहो कैसे लिया जाएगा, तो यह एक object हो गया, बहुत दूरी पे रखा हुआ है, like sun, समझे लो, like sun, अब क्या ऐसा हो सकता है कि mirror में इमेज न बने, mirror के सामने एक screen लगा तो, तो screen पे image बने, हम मैं दिखाऊँगा आपको कोई से, तो मालोश sun हो गया, जो क्यों हम आँदा है, infinity पे रखा हुआ, तो इसके एक हमने यहां से क्या ले ली, parallel raise ले ली, तो मैंने का था हर point से निकलती है, और हर direction में निकलती है, आपको सिर्फ दो raise चूस करनी है, आप दो raise वाली चूस करो, जिनके बारे मैं आपको rule पड़ाए गया है, एक यहां से ले ली, यह भी parallel लागई, फोकस पर मिलगी है, और फोकस पर एक point बना, यही point इतने बड़े object की image कहलाएगा, समझारी बात, तो जब भी कोई object, कहां रख़ा होगा, position of object, infinite, तीन चीज़े आप से पूछी जाएंगी, याद रखिए, position of image, position of image कहां बना, at f लिख दे रहा हूँ, at focus पर बना, nature कैसा बना, तो यह real में cut हो रहा है, nature हो गए, real, real image is always inverted, उल्टी हो जाती है, inverted, size कैसा बना, size object के अगर compare करें, तो बहुत ही छोटा है, छोटे को diminished बोलते हैं, और बहुत ही छोटा है, तो आप लिख दीजे, highly diminished, इसके एक table आईगी आगे, फिलाल ये तीन चीजे, आपको हर case के बारे में लिखनी है, इस बात पर धियान दीजेगा, आप इसको खुद से बनाईए, इस पॉन के mirror बनाईए, और object रख दीजे, थोड़ा सा दूर, दो parallel rays लेके आईए, तो वो आपके focus पे मिलती हुई दिखाई, देंगी, तो ये आपका पहला case हो गया, ये आपको याद करना है, जब object infinity पे रखा होता है, तो image का मनेगी focus पर, nature क्या होगा, real and inverted, size क्या होगा, highly diminished, हाँ, अब देख लिए, सर कैसे मिलेगा, तो अगर कौन के mirror आपके पास है, उसके radius of curvature आपके पास है, सबोस कर लिजे, ये screen है, आपने कोई एक page ले लिया, paper ले लिया, कपड़ा ले लिया, screen है, तो mirror से ये mirror है, समझज़ ये बात को, ये mirror है, लेकिन image मना रहा है, screen पर, तो इसलिए, image real image के लाएगी, अगर ये mirror के अंदर, दिखती पीछे की side, ये image कहा दिखती, mirror के अंदर, पीछे की side, तो ये image, virtual image के लाती, तो screen वाला ये game है, ये दो बच्चों को लीजिए, आप, मुझे नहीं लगता, क्या आपको कराएगा है, देखिए का, फिजिस फ्लैम में जाईएगा, एक table होती है, उस table पे, एक concave mirror fix होता है, उसका focus भी mark होता है, उसका center of curvature भी marks होता है, तो यहाँ पे हम छोटे-छोटे object रखके, और जैसे center of curvature पे object रख दिया, focus पे रख दिया, focus और center of curvature के बीच में रख दिया, center of curvature से पीछे रख दिया, pole और focus के बीच में रख दिया, यहाँ पे रख रखके, हम screen लगा-लगा के image बनाते हैं, आपके physics lag में होगा, जाके देखिएगा, सर से बोलिएगा, कराया जाए, तब आपको यह real में समझ आएगा, number two, number two इसका just rule टा है, यह आपको याद हो जाएगा, तो अभी object हमने कहां रख रख रहा है, object रख हुआ at focus पर, object की position at focus दूसरा case है, तो देखिए यह रहा आपका object, object, मैंने क्या का था, आपको दो rays चाहिए, line बनाने के लिए, तो आपने एक ray लेली, parallel, और जो ray parallel होती है, वो टकराने के बाद कहां से जाएगी, focus से, देखो rule है वही, तो यह आगई focus से, एक ray आपने इसकी उपर वाली core को छूती हुई लेली, और center of curvature को, तो center of curvature से जो आईगी, वो वापस भी किस पर आगई, center of curvature पर, तो यह वापस से cd चली गई, हमने कुछ नहीं किया, हमने तो सिर्फ rule लगा है, एक parallel, फोकस से आगई, और एक center of curvature से लेली, तो center of curvature पर आगई, यह बस object को छूती हुई जानी चाहिए, लेकिन जब हमने यह देखा, तो यह दोनों आपस में कैसी हो रही है, दोनों आपस में हो रही है, parallel raise, और मैं गया दा, parallel line है कभी भी आपस में नहीं मिलती है, तो इन्होंने माल लिया, पोजीशन ओफ इमेज आपकी कहां आगई, देखियो, पीछले वाले case का ज़स्ट उल्टा है, पोजीशन ओफ इमेज हो गई, बेटा, आपकी infinity याद रखेगा, infinity हो गई, infinity पर रखा था, focus पर बना था, focus पर रखा है, तो infinity पर बन रही है, इमेज जाके, दूसरी बात कर रहे है, size कैसा हो गया, तो छोड़ा का object है, infinite पर जाएगा, बहुत बड़ा हो जाएगा, वहाँ पर highly diminished था, यहाँ पर highly enlarged हो जाएगा, highly enlarged, in case को note करके, याद रखना है, इस पर सवाल आएगा ही आएगा, यह check is बहुत important है, size हो गया, उसके बाद nature हो गया, तो सीदी बात है, mirror के सामने बन रही है, इमेज इस side mirror के अंदर तो नहीं बन रही है, याद रखना है, mirror के सामने जितनी भी image बनेंगी, पैचान मना लो real image, और mirror के पीछे जितनी image बनेंगी, वो सारी virtual image, याद है इतना, लिखाए भी था, पीछे एक table पढ़ाई थी, उसमें देखो दिखाता हूँ आपको, ये भी देख लो, ये भी मैंने पढ़ाया है, ये देखिया, this image, sorry, virtual image, this image is behind the mirror, virtual image mirror के पीछे बनेगी, और lens के friend में बनेगी, जब मैं lens पढ़ा हूँ का, और real image जो होगी, वो mirror के friend में बनेगी, और lens के behind बनेगी, तो mirror के friend में जितनी भी images हैं, वो सारी real images हैं, real, तो nature कैसा हो गया इसका, real and inward, ये तीन चीज़े ही हमें पता कर नहीं थी, दो case हो गए आपके, case number 3, beyond C, object कहां पे रखा हुआ है, object की जो position इसको बोलते हैं, beyond C, center of curvature से पीछे, center of curvature पीछे है, C पर ही रखा है मेरे साब से, C पर ही है, C पर ही है, गलत लिग दिया, at C, center of curvature, center of curvature एक ऐसा point है, याद रखेंगे, पूछा जाता है कि object को कहां रखें, जो image उतने ही size की बन जाए, तो वो point है, center of curvature, center of curvature एक ऐसा point है, जितने size का object होगा, उतने size की image बनाएगा, अगर हम किसी object को center of curvature पर रख दिया, देखेंगे, यह रख दिया, क्या आखाता, दो race चाहिए, जैसा भी आपको मिल जाए, एक तो parallel मिल जाती बड़ी आसा नहीं से, और parallel का rule भी मालूँ है, parallel आईगी तो focus से जाएगी, दूसरी हमने कहां से ले लिए, मैंने कहां से ले लिए, उपर वाली core को छुती भी जाए, बाकि कैसे भी ले लो, आप ऐसे ले लेते है, pole पे angle बना लेते हैं, तो वो भी जैसे जाती है, और यहीं पर cut करती देख लो, जहां पर यह cut कर रही है, लेकिन उनोंने क्या करा, focus से ले लिया, तो इस चीज़ को follow मत करो, आप मैंने जो rule पढ़ाया, आप अपने तरीके से बना दो, उनोंने, फिलाल कोई दिख्कर नी, उनोंने focus से ले ली दूसरी रे, आप focus पे आती है, तो कैसे हो जाती है, parallel हो जाती है, तब भी यहीं cut करेगी, और pole पे आप वो angle वाला rule लगाते, तब भी वो यहीं cut करते, यानि कि image यहीं बनेगी, इसको इससे मिला दिया जाता है, किससे मिला दिया था, center of curvature से, आप दोनों को measure करके देख लिजए, देखिए, ए वाला जो point है न, तो यहाँ पर आ गया, और जो B वाला था, वो B dash यहाँ पर हो गया, पोजिशन ओफ इमेज सुन लिजिया, पोजिशन ओफ इमेज, कहां बनेगा, एड़ सी पर ही रहेगा, size सुन लिजिए, size करेगा, same as object, same as object, जितना बड़ा object था, उतनी बड़ी image, nature कैसा रहेगा, अब यह सामने बन रहा है, तो line के कटने से मन रहा है, nature रहेगा, आपका real and inverted, real and inverted, बात खत्म होगी, that's all, यह unique case है, यह वाले case दो opposite है, यह वाला, position of object, चौथा case पढ़ाने जा रहा हूँ, position of object is beyond C, beyond C, C से पीछे रखता हूँ है, एक रे parallel ले लिए देखो, कहाँ से जाएगी, तो यह parallel वाली जो rail लिए, कहाँ से जाएगी, focus से जाएगी, देख लो तो focus से गुजार दी, चिंता ही कोई बाद, दूसरी center of curvature से ले ली, क्योंकि यहाँ पे center of curvature के आखाने से चली जाएगी, आप चाओ तो focus से ले लो, अगर मैं पोल पे ले के आता, पोल से कुछ ना कुछ एंगल बना के वापस जाती है, वो भी यही कट करती है, तो rule भही है, image भही बनेगी, जो आप चाहा रहे है, जो आपका real case है, image भही बनेगी, इनको follow मत करिए, मैंने आप तो rule पढ़ाए हैं, आप अपने हैसाब से image बना के देखिए, कौन के mirror बनाई और image बना के देखिए, तो फिलाल एक आई, parallel focus से गई, एक center of curvature पे आई, तो center of curvature पे गई, तो याद रखिएगा, जब object beyond C है, तो reflected rays कहा पे cut कर रही है, C और F के बीच में cut कर रही है, इस point पर, तो इसको हम किस से मिला देते हैं, principle axis से मिला देते हैं, तो यही हमारा image कहलाएगा, inverted image हो गई, real image हो गई, size में देख लीज़, आपको छोटी नहीं लग रही है, क्या, object है उच्छा, और यही है छोटी, हाँ, याद रखिएगा, जब हमार object कहां रखा था, beyond c रखा हुआ था, बच्छो, beyond c, तो position of image कहां पर आ रही है, चलो मैं यहीं से बता दे रहा हूँ, क्या लिखो, position of image आ रही है, between c and f, nature कैसा, real and inverted, size कैसा है, diminished, highly diminished नहीं गोलेंगे, diminished गोलेंगे, यह केस भी किलिएर हो गया, दूसरा जो केस है, यह केस था मेरा fourth case, fifth case इसका ज़स उल्टा है, उल्टा यह है कि अगर हम object को between c and f रख दे, between c and f रख दे, तो image बनेगी beyond c, यह बड़ी की छोटी बन रही है, वो छोटी की बड़ी बनेगी, देखो, ब्योंड सी कट होगी, तो image ब्योंड सी बन गई, जो कि उससे बड़ी है, real and inverted है, तो if the object displays between c and f, then the image will form beyond c, real and inverted, and enlarge in size, यह था आपका पाच्छमा case, अब case number six की बात कर लेते हैं, यह unique case है, यानि कि this is the only case, इस पे सवाल बहुत important बन जाएगा, बनाता है, किस case में बनाता है, where the object should be placed, so that the concave mirror will form virtual image, कहाँ पे हम object तो रखें, जो concave mirror virtual image बनाए, तो object should be placed between focus and pole, focus और pole के वीच में रखोगे, यह खड़ा कर दिया, तो इन्होंने parallel वाला, तो concept नहीं लिया है, चलो वैसे मैं होता तो ऐसे ले लेता, parallel, और ऐसे करके चली जाते हैं, कोई बात है, इनकी बात माल लेते हैं, आप अपना rule लगा सकते हैं, center of curvature और इसकी core को इन्होंने छुते हुए ले लिया, तो जैसे ही आ रही है, वैसे ही जाएगी, दूसरा इन्होंने एक पोल वाला rule लगा दिया, कुछ angle बना के पोल से आ रही, उतना angle बना के वापस चलीगी, अगर हम इन रे को आगे बढ़ाएं, और उस वाली रे को आगे बढ़ाएं, तो यह जो gap है, यह बढ़ता जाएगा, यह कभी intersect नहीं करेंगी, इस ली बोलते, virtual image is always direct, इस case में, when the object is placed between f and p, then the image will be formed behind the mirror, याद रखिएगा, position of the image क्या बोली जाएगी, behind the mirror, nature क्या होगा, virtual and direct, size क्या होगा, in large होगा, मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा, यहापर बहुत important note करके लेखिएगा, जो convex mirror है, convex mirror is always produced virtual image, convex mirror सिर्फ virtual image बनाता है, but its image always diminished image, convex mirror हमेशा virtual image बनाएगा, लेकिन वो image हमेशा ही object से छोटी होगी, आप से सवाल आएगा, कि एक mirror, जो virtual image बना रहा है, और वो image size में छोटी है, तुरन समझ जाना, कि वो convex mirror है, क्योंकि concave mirror जो image बनाता है, तुरन समझ जाना, concave हो सकता है, because convex mirror produce करता है, virtual diminished image, तो ये मुझे बतानी थी बात, बहुत important बात है, ये 6 के 6 case होगा, इसके table आपको मिल जाएगी, ये table आप अपनी copy में बनाएगे, infinity भी रखा था, तो का बन रही थी focus पे, real inverted and diminished थी, और size जो था वो, हाँ, हाँ, real inverted size देतो दिया, diminished ब्योंड center of curvature, जब center of curvature से मिने उसको पीछे रखा था, तो between C and F बन गया था, और real inverted और छोटा था, जब center of curvature पर रखा था, तो center of curvature पर ही बनी थी, और same size की बनी थी, और real और inverted थी, यूज में अलग से पढ़ाऊंगा, ये यूज अभी नहीं पढ़ा, between the focus and the center of curvature, जब F and C के बीच में रखा था, तो beyond C बना था, जाके आपने अभी देखा था, real inverted था, थोड़ा सा magnified था, focus पे रखा था, infinity पे बना था, highly magnified था, real and inverted था, और polar focus के बीच में रखोगे, तब image आती ही, virtual and direct, लेकिन वो magnified होती है, और कहां दिखाई देती है, appears behind the mirror, this table is very very important, जितना भी मैंने पढ़ाया, उसका deduction जो है, वो इस table में है, बट सारे वो diagram important है, योगि जब exam में question आएगा, तो आदर diagram आपको बना हुआ दिया जाएगा, और पूछा जाएगा, यह कहां पर cut करेंगी अब, तो अगर आपने ठीक से पढ़ा है, समझा है, तो आप अराम से कर लेंगे, ठीक हो गई बात, अब आता है image formation by convex mirror, सिर्फ दो case है, सिर्फ दो case, पहला infinity पर रखा हुआ, जब infinity पर रखा होगा, लाएने पहरे ले लाएंगी infinity से, तो ऐसे तरीके से जाएंगी, कि वो focus पर मिलती हुई दिखाई दे रही है, यह real मेरे, तो virtual image बनेगी कहां पर focus पर, size कैसा होगा, highly diminished, तो when the object is placed at infinity in front of the convex mirror, then the image will formed at the focus, size, highly diminished, nature, virtual and erect, दूसरा rule, यह दूसरा case, anywhere, कहीं भी रख दो, anywhere between infinite and pole, कहीं भी रख दो, तो infinite पर रखा था था, आप infinite और pole की बीच की दूरी बची, कहीं भी रख दीजे, तो जब आप कहीं भी रखेंगे, तो एक ray इनोंने लिये, फोकस से जाती ही दिखाई देगी, तो यह दोनों cut कर रही है, pole और focus के बीच में, लेकिन behind the mirror, और जो image का size है देख लो, बहुत छोटा है, तो anywhere, the object is placed anywhere between infinite and pole, the image will formed between the pole and the focus, pole और focus के बीच में जा रही है, यहाँ पर, कभी यहाँ आजाएगी, बट pole और focus के बीच में रहीगी, लेकिन size कैसा होगा, diminished होगा, छोटी बनेगी, और nature कैसा होगा, obviously बात है, जब mirror के पीछे बन रही है, उस पे हम पहुँच नहीं सकते, तो virtual and direct, तो these are only two cases, in the case of convex mirror, इसलिए हम इसको छोटा करने के लिए, देखते हैं, गाली के जो पीछे बाले शीशे होते हैं, जिसको बोलते है, रेर व्यू मिरर, तो उसमें पूरा highway, पूरा road, छोटा होके, पूरे एक छोटे शीशे में दिखाई देता है, जिससे driver को पता चल जाता है, पीछे से कौन आ रहा है, और उस mirror पे आपने एक चीज़ लिखी होगी, objects are closer than they appear, object इतना दूर है नहीं, जितना दूर दिखाई दे रहे हैं, वो थोड़े पास में हैं, क्योंकि उसमें छोटा तरके दिखा रहा है वो उसको, तो आप जो भी rare view mirror देखेंगे, उसके एक line लिखी होगी, objects are closer than they appear, जितना वो दूर दिखाई दे रहे हैं, उससे जादा closer है, इस mirror का use इसलिए किसमें किया जाता है, rare view mirror में, इसके ये दो केस हैं, infinity पे रखा होगा, तो focus पे बन जाएगा behind the mirror, highly diminished होगा, point size होगा, nature होगा है, virtual and erect, यह हमेशा virtual and erect image बनाएगा, यह को लेका है, between infinity and pole of the mirror, यानि के कहीं भी रख दो, infinite और pole के बीच में, image बनेगी, pole और focus के बीच में, और जो image होगी, उसका size होगा, diminished, nature होगा, virtual and erect, अब आजा भी है, uses पे uses बहुत important है, कौनके mirror uses are listed in the points below, कौनके mirror का क्या use है, सुनो भई पहला, shaving mirror, shape जब करते हैं, तो mirror के बहुत pass आ जाते हैं, तो कि तुम्हें मालूम है, कि कौनके mirror सिर्फ एक ही case में, virtual image बना रहा है, जब हम mirror में, जब हम mirror में देखते हैं, तो virtual image तो दिखाई देनी चाहिए, अभी तो देखेंगा, real image तो इसी side दिखाई देगी, यहां मैंने लगाए mirror image बन रही, यह पीछे तो मैं कैसे देखूँगा, तो shaving mirror होता है, shaving mirror में जो हमारी position होती है, वो polar focus के बीच में आ जाती है, बात सुनना, मैं use का reason भी बताऊँगा, तो shaving mirror में बहुत इनसान close रखता है mirror को, तो जो उसके face की position है, वो polar focus के बीच में आती है, जब object polar focus के बीच में रखा होता है, कौन के mirror में तो image का बनती है, अभी बताया था, image बनती है, behind the mirror और enlarge बनती है, तो चेहरा बड़ा दिखाई देता है, तो आराम से shape हो जाती है, दूसरा head mirror में, जो गाड़ी के head होते हैं, एक चीज़ देखो गई, यह रहा गाड़ी का head, तो गाड़ी के head में bulb लगा होता है, बलब के पीछे, यह हो गई reflecting surface हो, यहाँ bulb लगा है, तो इंजिनियर ने पीछे एक silver color की screen लगा जी, concave shape में, तो यहाँ पर bulb fit कर दिया, bulb का फिट कर दिया, focus पर, अब bulb focus fit किया, तो bulb से बहुत सारी rays निकली, वो उस reflector से टकराई, और हम जानते हैं, जो rays focus से आती है, वो कैसी हो जाती है, वो हो जाती है parallel, कैसी हो जाती है, parallel हो जाती है, तो जब वो parallel हो जाएंगी, तो light बहुत दूर तक जाती हुई दिखाई, देगी, एक सेकेंड, एक सेकेंड, तो जो गाड़ी का head mirror होता है, उसमें जो उसका bulb है, पीछे एक concave shape की reflector लगा के, उसको fit कर दिया जाता है, उसके focus पर, जब light की race focus से आती है, तो वो कैसे हो जाती है, parallel, तो focus हमार जो light का focus होता है, वो बन जाता है दूर तक, क्योंकि हम जब कोई गाड़ी चला रहे होते हैं रात में तो हमें दूर तक दिखाई देना चाहिए, तो ये इसका एक use है, reason आपको समझना के होगा, अब उसके बाद astronomical telescope, इसमें भी ये बड़ी image दिखाई देते हैं, telescope में कई सारे mirror use की जाता है, head light में, head light अभी मैंने बता द आली का doctor, वो एक mirror का use करता है, अपने सर पर ये mirror लगाता है, ये भी concave mirror है, वो अंदर छोटे-छोटे object को भी बढ़ा करके देता है, तो ये concave mirror का use है, दूतरा इसका जो use होता है, solar परने से, solar परने से इसका मतलब क्या हो गया, solar cooker वगएर होते है, solar परने से इसमें देखि परी fit कर दिया, इस पारी heat उसको मिल जाएगी, और वो गर्म हो जाएगा cooker, और जो है वो खाना बच जाएगा, दूसरी बाद जो हमारी dish होती है, जो antennas होते हैं, dish TV के, जो antennas होते है, dish होगे, कोई सी भी dish हो, जो antennas होते हैं, वो भी तो concave shape में होते है, और जो उसका receiver है, इ concave mirror को use करने का, बास समझने आगे, convex mirror हम जानते है, convex mirror जो है, वो चीजों को छोटा करके दिखाता है, छोटा करके, जब CCTV cameras नहीं हुआ करते थे, CCTV camera नहीं हुआ करते थे, तो देख रहे हैं, आप, ये convex mirror लगा दिया, पूरी shop को, एक mirror के अंदर दिखाई दे रहा है, CCTV camera का का यहां पे एक इंसान बेट के देखता रहता था, security guard जो भी होता था, तो convex mirror हम जानते है, पूरी shop एक उसमें दिखाई दे रही, बिकॉस जिए चीजों को छोटा करके दिखाता है, तो दिमिनिस दिमिज में आता है, और convex mirror हम जानते है, एक छोटे से mirror में पूरा highway दिखाई दे रहा है कि भी पीछे से कौन आ रहा है, कौन नहीं आ रहा है, तो यह दो इसके important use है कि इसके convex mirror है, ठीक है, inside the buildings, vehicle mirrors and security purposes, तो उम्मीद करता हूँ, आपको यह use भी अच्छे से समझ में आ गया होगा, एक use पढ़ना और एक use इस तरीके से पढ़ना कि इसका use कर रहे है, तो क्यों कर रहा है, इसके पीछे principle क्या है, तो वो सारे principle भी मैंने आपको समझा दिए, क्यासा क्यों हो रहा है, तो अमीद करता हूँ कि यह आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, अब हमारा इसमें last topic बचता है, जो कि है mirror formula और sign condition है, कि किस तरीके से इसके numerical some looks solve करे इतने सारे diagram से तो बहुत अच्छे से करिए revision, बहुत जल्दी आपके मिलते हैं next lecture, bye bye take care